प्रियभक्तों, जै मातादी आज नवरात्रों का द्वितिय दिवस है, यानि आदिशक्ती मा दुर्गा के दूसरे रूप का दिन, जिसे हम मा ब्रह्मचारिनी भी कहते हैं। शास्त्रों में वर्णित है कि मा दुर्गा के इस स्वरूप को ब्रह्मचारिनी इसलिए कहा गया है, क्योंकि इनोंने भगवान भोले नात को पती के रूप में प्राप्त करने के लिए इतना कठिन तप किया, जो मिसाल बन गया। तबसे आज तक भगवान शिव का ऐसा कठिन तप साधना कोई भी नहीं कर पाया है। साथियों ब्रह्म का अर्थ तप और चारिनी का अर्थ है आचरण। अर्थात तप का आचरण करने वाली मा ब्रह्म चारिनी अपने करताप के माध्यम से सभी को ये सीख देती हैं कि अगर मन में लगन है तो कोई भी लक्ष कठिन नहीं है। हम सब कुछ भूल कर यदि अपने लक्ष को प्राप्त करने की ठान लें तो एक न एक दिन लक्ष स्वयम अपना रास्ता सरल सुगम कर देता है। तो आईए माधुरगा के सुग्दितिय पावन रूप की महिमा का श्रवन करते हुए अपने जीवन को सार्थक बनाएं। बोलिए जै मातादी। दुरगा मा का दूसरा रूप है ब्रम्ह चारिणी नाम। भक्तों के रिदै को मैया अपना बनाए धाम। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। ब्रम्ह चारिणी ब्रम्ह स्वरूपा मन वांचित फल देती। साधक के मन सदाचार तप त्याग मात भर देती। नवरातों के दूसरे दिन जो इनका वित रखता है। सार सुखों का फल वो अपने जीवन में चखता है। कभी नहीं रुकते हैं उसके जीवन में कोई काम। मा की करुणा और दया पर लगे कभी न विराम। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। सुन्दर अती स्वरूप है मा का ममता जग में न्यारी। कृपा दया से भक्त जनों की दूर कर तिलाचारी। बाए हाथ कमंडल धारण दाए हाथ है माला। अपनी शक्ति से भक्तों का विगडा काज सम्हाला। ब्रम्ह चारिणी मा को पूझे जो भी यहां निशकाम। मा की दया से आये ना जीवन में कोई व्यवधान। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। है अनन्त फल देने वाली ब्रम्ह चारिणी माता। इसके साधक अपना जीवन सुख मैं सदा बिताता। तपक आचरण सदा निभाने वाली आदिशक्ति। जो तिर मैं है छल और कपट से देने वाली मुक्ति। हर लेती है भकतों के मा लोग मोह और काम। इनकी कृपा से हो जाता है जग में उचा नाम। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। शास्त्र कहें ये पूर्व जन्म में मात सती कहलाई। पिता हिमा लेके घर पुत्री रूप में मा आई। नारद जी के उपदेशों से शिव को पती है माना। घोर साधना करके इच्छा पूरण करने की ठाना। ब्रह्मचारिनी कठन तपस्या से ही पड़ा है नाम। काल जै मा दुरगा के इस रूप को मेरा प्रणाम। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। लीन रही मा साधना में और लक्ष पिध्यान लगाया। कश्ट सहे ना जाने क्या क्या तब शिव को है पाया। हर शाकर तब महादेव ने इच्छा है पूरण की नीं। स्वपन सजाकर जीवन में मा के खुशियां भर दीनी। तीनों लोक वासी हर शाएं गाकर मंगलगान। शिव जी और आदी शक्ती से पाये सब वर्दान। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। सब्देवों ने करी सरहना मैया के निज आकर। सफल हुई है मात भवानी लक्ष को पूर्ण बनाकर। कथिन आचरण तपका तुमने जीवन में अपनाया। शिव के संग उधार करोगी देवों ने बतलाया। ब्रह्मचारिणी रूप लिया है जग का करने कल्यान। सभी शास्त्रों में वरणित है पावन यही बखान। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। ऐसे ही जो दमचारिणी मा का वंदन करता। मा की महिमा से उसका है सारा काज सवरता। विचलित मन को मैया रानी पल में धीर बधाती। सारी सिध्धिया माता रानी के तपसे मिल जाती। नव रातों के दूसरे दिन जो इनका लगाए ध्यान। जग में उसका बढ़ता ही जाए मान और सम्मान। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। दम चारणी मैया के तपने हमको सिख लाया। धैर और सयम से जिसने जो चाहा वो पाया। कठिन काज भी साहस से ही सरल सुगम हो जाता। अपने भक्तों को ब्रम चारणी देती शुब वरदान। सपन सभी साकार करती है मा का विधी विधान। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। जीवन के सारे सपनों को हैसा कारज करना। मैया का व्रत करके पावनता से ध्यान है धरना। भाव से मन को मैया जी के चरणों में है लगाना। लीन हो के अंतर मन से मैया जी के गुण गाना। रिशी मुनी और सभी देव गण जिनका करे आहवान। ममतमयवा ब्रह्म चारिणी बड़ी है क्रिपानिधान। बड़ी ये मंगलकारी है जगत की पालनहारी है। झालनहारी है जगत की पालनहारी है जगत की देवान।